और दोस्तों अब घड़ी समाप्त होती जा रही है कि यहाँ पर कब से ipl स्टार्ट होगा। और दोस्तों यहाँ पर ipl की स्टार्टिंग डेट अब दिन प्रतिदिन नज़दीक आती जा रही है। और दोस्तों जैसे नज़दीक आ रही है वैसे वैसे दोस्तों यहाँ पर ipl के फैंस के अंदर क्रेज बढ़ता ही जा रहा है। और दोस्तों इसी के साथ यहाँ पर सभी टीमें अपनी तैयारियों में जोरों शोरों से लगी हुई हैं। और दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं टीम rcb के बारे में, जिसमें क्या दोस्तों टीम rcb की तरफ से तीन बहुत ही बड़ी गुड न्यूज़ निकलकर सामने आ रही है, जिसमें क्या दोस्तों ab de Villiers ने यहाँ पर टीम rcb की एक बहुत ही चौंकाने वाली प्लेइंग 11 प्रिडिक्ट की है। और दोस्तों इसी के साथ यहाँ पर शेन बॉन्ड ने यहाँ पर टीम rcb और टीम एमआई के बीच में होने वाले IPL 2021 के पहले मुकाबले को लेकर अपनी चौंकाने वाली प्रिडिक्शंस कर दी है। और दोस्तों इसी के साथ यहाँ पर टीम rcb में एक बहुत ही खतरनाक गेंदबाज की एंट्री हुई है। और दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको इन सभी खबरों के बारे में विस्तार से नॉलेज देने वाला हूं। तो दोस्तों वीडियो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट और इंटरेस्टिंग होने वाली है rcb के फैंस के लिए। तो दोस्तों अगर आप भी हैं rcb के एक बड़े वाले फैन और वेट कर रहे हैं IPL 2021 का, तो कर दीजिए हमारी वीडियो को एक लाइक और ipl जुड़ी और छोटी बड़ी खबर सबसे पहले पाने के लिए वीडियो के नीचे से Cric Tric को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर देना। तो दोस्तों बात करूं आज की हमारी पहली बड़ी खबर के बारे में, तो दोस्तों ये निकलकर सामने आ रही है मार्क वुड की तरफ से। दरअसल दोस्तों अगर आप इनसाइड स्पोर्ट्स की न्यूज को फॉलो करते होंगे तो दोस्तों अभी तक आपको पता लग गया होगा यहाँ पर टीम rcb अपनी टीम के लिए एक बढ़िया फास्ट बॉलर की तलाश में है, क्योंकि दोस्तों जैसा कि आप लोग जानते हैं कि यहाँ पर काइल जेमिसन जो कि दोस्तों टीम rcb की इस साल की सबसे महंगी परचेज रही है। दोस्तों यहाँ पर काइल जेमिसन का बहुत ही खराब परफॉर्मेंस हमें देखने को मिला था। दोस्तों यहाँ पर जो न्यूजीलैंड वर्सेस ऑस्ट्रेलिया की सीरीज रही थी दोस्तों इस सीरीज के अंदर दोस्तों यहाँ पर काइल जेमिसन का बेहद ही खराब परफॉर्मेंस रहा था और इसको लेकर दोस्तों यहाँ पर टीम rcb काफी ज्यादा चिंतित है, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर टीम rcb ने काइल जेमिसन के ऊपर इतनी ज्यादा प्राइस मनी लगाकर ये उम्मीद भी की है कि यहाँ पर टीम rcb के लिए इस साल वो बढ़िया प्रदर्शन करेंगे। और दोस्तों अगर कंडीशन ऐसी आ जाती है कि वो टीम rcb के लिए इस साल IPL 2021 के अंदर बढ़िया प्रदर्शन नहीं कर पाते हैं, तो दोस्तों यहाँ पर टीम rcb एक बहुत ही बड़ी दिक्कत में फंस जाएगी, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर टीम rcb को पहले भी काफ़ी ज़्यादा ट्रोल किया गया इसको लेकर कि यहाँ पर टीम rcb ने काइल जेमिसन को इतनी ज़्यादा प्राइस मनी लगाकर अपनी टीम में खरीद के यहाँ पर बहुत बड़ी गलती कर दी है। और दोस्तों ऐसी कंडीशन में टीम rcb को एक बढ़िया फास्ट बॉलर चाहिए। तो दोस्तों अभी जो लेटेस्ट रिपोर्ट्स निकलकर सामने आ रही है उसके मुताबिक ये बताया जा रहा है कि यहाँ पर टीम rcb अपनी टीम से यहाँ पर फिन एलन को रिप्लेस करना चाहती है और दोस्तों उनकी जगह पर किसी बढ़िया फास्ट बॉलर को अपनी टीम में शामिल करना चाहती है IPL 2021 के लिए। और दोस्तों इसके रिगार्डिंग भी एक बहुत ही बड़ी अपडेट आई है। और दोस्तों आपको बता दूं कि यहाँ पर टीम rcb मार्क वुड के कॉन्टैक्ट में आई है। और दोस्तों बड़ी बड़ी सपोर्ट्स वेबसाइट ने इसका दावा किया है कि दोस्तों पर मार्क वुड को यहाँ पर टीम rcb के अंदर लाने के लिए यहाँ पर टीम rcb उनके कॉन्टैक्ट में आ गई है। और दोस्तों इसके रिगार्डिंग का डिस्कशन भी चल रहा है। और दोस्तों आपको बता दूं कि मार्क वुड के यहाँ पर टीम rcb के अंदर आने के बेहद ही ज़्यादा चांसेस नजर आ रहे हैं। और दोस्तों इतना तो कंफर्म है कि अगर इस साल नहीं तो IPL 2022 में हमें मार्क वुड यहाँ पर rcb के अंदर ही खेलते हुए दिखाई देने वाले हैं। और दोस्तों जो अभी रिपोर्ट निकलकर सामने आ रही है तो दोस्तों उसके मुताबिक यहाँ पर टीम rcb इस साल ही IPL 2021 से पहले यहाँ पर मार्क वुड को किसी भी तरीके से यहाँ पर टीम rcb के अंदर शामिल करना चाहती है, क्योंकि दोस्तों ये मार्क वुड यहाँ पर दोस्तों डेथ ओवर में भी गेंदबाजी कर सकती हैं, जो कि दोस्तों टीम rcb को इस साल काफी ज्यादा नीड पड़ेगी इसकी। और दोस्तों यही कारण है कि मार्क वुड के पीछे पर टीम rcb पड़ी है। तो दोस्तों आपको क्या लगता है कि अगर यहाँ पर मार्क वुड टीम rcb के अंदर आ जाते हैं तो यहाँ पर टीम rcb को बेनिफिट मिलेगा कि नहीं, नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो दोस्तों बात करूं आज की हमारी दूसरी बड़ी खबर के बारे में, तो दोस्तों ये निकलकर सामने आ रही है टीम मुंबई इंडियंस के बॉलिंग कोच शेन बॉन्ड की तरफ से। असल दोस्तों हाल ही में यहाँ पर शेन बॉन्ड ने यहाँ पर टीम मुंबई इंडियंस और rcb के बीच में होने वाले IPL 2021 के पहले मुकाबले को लेकर अपने व्यूज दिए हैं। दोस्तों आपको बता दूं कि यहाँ पर उनका कहना है कि यहाँ पर टीम मुंबई इंडियंस इस साल बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस करने वाली है, क्योंकि यहाँ पर मुंबई इंडियंस के खिलाड़ी इस साल बेहद ही खतरनाक फॉर्म में दिखाई दे रहे हैं। और यहाँ पर इंग्लैंड वर्सेस इंडिया की जो सीरीज रही थी और इसी के साथ जो इंडिया वर्सेस ऑस्ट्रेलिया की सीरीज रही थी उसमें भी यहाँ पर मुंबई इंडियंस के खिलाड़ियों ने बहुत ही बढ़िया प्रदर्शन किया था। और यह बहुत ही बड़ी गुड न्यूज़ यहाँ पर टीम मुंबई इंडियंस के फैंस के लिए कि उनके खिलाड़ी यहाँ पर IPL 2021 से पहले ही यहाँ पर इतने अच्छे शानदार फॉर्म में दिखाई दे रहे हैं। और दोस्तों इसी के साथ उन्होंने टीम rcb के बारे में भी बताया कि यहाँ पर टीम rcb के खिलाड़ी भी कुछ कम दिखाई नहीं दे रहे हैं और उनके खिलाड़ी भी बहुत ही शानदार प्रदर्शन करके दिखा रहे हैं। और दोस्तों इसी के साथ उन्होंने यहाँ पर स्पेशली अनकैप्ड खिलाड़ियों के बारे में बताया कि टीम rcb के जो अनकैप्ड खिलाड़ी हैं वो और भी बढ़िया शानदार प्रदर्शन करके दिखा रहे हैं। और दोस्तों उन्होंने यहाँ पर स्पेशली दो अनकैप्ड खिलाड़ियों के बारे में बताया, जिसमें कि दोस्तों पहले नंबर पर उन्होंने देवदत्त पडिक्कल के बारे में बताया कि यहाँ पर देवदत्त पडिक्कल बेहद ही शानदार प्रदर्शन करे थे यहाँ पर विजय हजारे ट्रॉफी के अंदर, और मैं खुद उनसे पर्सनली काफ़ी ज़्यादा एनहेंस हुआ हूँ। और दोस्तों इसी के साथ उन्होंने दूसरे बड़े खिलाड़ी के बारे में बताया और दोस्तों उनका नाम है मोहम्मद अजुद्दीन। दोस्तों यहाँ पर मोहम्मद अजुद्दीन की उन्होंने यहाँ पर बल्लेबाजी ज़्यादा उनकी विकेट कीपरिंग की काफ़ी ज़्यादा तारीफ करी है। और उनका कहना है कि यहाँ पर टीम rcb को मेरी पर्सनली ये राय है कि यहाँ पर टीम rcb को मोहम्मद अजुद्दीन से इस साल विकेट कीपरिंग करानी चाहिए, अगर यहाँ पर ab de Villiers जैसी की अपडेट आ रही है वो नहीं करते हैं तो। तो दोस्तों यहाँ पर दोनों ही खिलाड़ियों को लेकर यहाँ पर उन्होंने काफ़ी ज़्यादा तारीफ करी है। और दोस्तों इसी के साथ उन्होंने टीम rcb को भी काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बताया है और ये भी कहा कि यहाँ पर टीम rcb इस साल काफ़ी ज़्यादा बैलेंस दिखाई दे रही है और टीम rcb के पास इस साल हर खिलाड़ी के लिए एक बैकअप मौजूद है, जो कि यहाँ पर टीम rcb की पिछली बार IPL 2020 में एक बहुत ही बड़ी कमजोरी रही थी।
तो दोस्तों कुल मिलाकर यहाँ पर टीम rcb की भी उन्होंने काफी ज्यादा तारीफ करी है, लेकिन दोस्तों इसी के साथ उन्होंने मुंबई इंडियंस के खिलाड़ियों की भी काफी ज्यादा तारीफ करी है। और दोस्तों इसी के साथ ये भी कहा है कि इस साल IPL 2021 बहुत ही ज़्यादा रोमांचक होने वाला है और मैं इस पहले मुकाबले के लिए बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड हूँ। तो दोस्तों ये तो थे यहाँ पर शेन बॉन्ड के व्यूज। दोस्तों आपकी राय क्या है, आपके हिसाब से यहाँ पर पहला मुकाबला जो कि टीम rcb और टीम मुंबई इंडियंस के बीच में होने वाला है, इसमें कौन सी टीम के जीतने के सबसे ज्यादा चांसेस नजर आ रहे हैं? दोस्तों नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो दोस्तों बात करूं आज की हमारी तीसरी और आखिरी सबसे बड़ी खबर के बारे में, तो दोस्तों ये निकलकर सामने आ रही है मिस्टर 360 AB de Villiers की तरफ से। दरअसल दोस्तों जब से यहाँ पर virat kohli ने अनाउंसमेंट की है कि वो इस साल IPL 2021 के अंदर भी यहाँ पर टीम rcb के लिए ओपनिंग करने वाले हैं, तब से यहाँ पर दोस्तों उन्हीं के बाद यहाँ पर ab de Villiers ने एक प्लेइंग 11 अनाउंस करी थी। लेकिन दोस्तों आपको बता दूं कि उस प्लेइंग 11 में यहाँ पर ab de Villiers ने एक बहुत ही बड़ा बदलाव कर दिया है। दोस्तों यहाँ पर ab de Villiers का कहना है कि वो यहाँ पर चौथे नंबर पर ही खेलना चाहते हैं, क्योंकि यहाँ पर वो चौथे नंबर के लिए इस साल बढ़िया प्रैक्टिस कर रहे हैं और वो चाहते हैं कि यहाँ पर तीसरे नंबर पर यहाँ पर किसी और खिलाड़ी को मौका दिया जाए जो कि यहाँ पर तीसरे नंबर की भूमिका को अच्छी तरीके से निभा सके। और दोस्तों ऐसी कंडीशन में उन्होंने यहाँ पर मोहम्मद अजरुद्दीन को चुना है और दोस्तों का कहना है कि मोहम्मद अजरुद्दीन इस साल उनके ऊपर काफ़ी जिम्मेदारियां आने वाली है, क्योंकि इस साल उन्हें विकेट कीपरिंग भी करके दिखानी पड़ेगी टीम rcb के लिए और इसी के साथ बढ़िया प्रदर्शन भी करना पड़ेगा नंबर तीन के लिए। तो दोस्तों कुल मिलाकर यहाँ पर मोहम्मद अजरुद्दीन के ऊपर यहाँ पर काफी ज्यादा भरोसा दिखाया यहाँ पर ab de Villiers ने। और दोस्तों इसके बाद जो प्लेइंग इलेवन बनेगी यहाँ पर ab de Villiers के मुताबिक, तो दोस्तों वो कुछ इस तरीके की होने वाली है। तो दोस्तों यहाँ पर बात करूँ ओपनिंग प्लेयर के बारे में, तो दोस्तों यहाँ पर पहले नंबर पर होंगे यहाँ पर टीम rcb के खतरनाक ओपनर देवदत्त पडिक्कल और दोस्तों वही उनके साथ होंगे यहाँ पर कप्तान virat kohli. और दोस्तों इसके बाद यहाँ बात करूं मिडल ऑर्डर के बारे में, तो दोस्तों यहाँ पर ab de Villiers ने मिडल ऑर्डर के लिए यहाँ पर तीसरे नंबर के लिए यहाँ पर मोहम्मद अजरुद्दीन को चुना है और दोस्तों इसी के साथ ये इस साल विकेट कीपरिंग भी करने वाले हैं। तो दोस्तों यहाँ पर विकेट कीपरिंग भी यहाँ पर करेंगे और तीसरे नंबर की भूमिका भी निभाएंगे। और वहीं दोस्तों बात करें यहाँ पर चौथे नंबर के लिए, तो दोस्तों यहाँ पर चौथे नंबर के लिए यहाँ पर उन्होंने खुद को यानी ab de Villiers को रखा है। तो दोस्तों यहाँ पर बात करूँ पांचवें नंबर के लिए, तो दोस्तों यहाँ पर पांचवें नंबर के लिए उन्होंने यहाँ पर ग्लेन मैक्सवेल को जगह दी है। और दोस्तों इसी के साथ बात करूं यहाँ पर लोअर ऑर्डर के बारे में, तो दोस्तों यहाँ पर लोअर ऑर्डर के लिए उन्होंने यहाँ पर छठे नंबर के लिए डैनियल क्रिश्चियन को रखा है। और दोस्तों इसी के साथ उन्होंने यहाँ पर सातवें नंबर के लिए काइल जेमिसन को जगह दी है। और दोस्तों इसी के साथ ये भी कहा है कि अगर यहाँ पर काइल जेमिसन टीम rcb के लिए बढ़िया प्रदर्शन करने में सक्षम नहीं हो पाते हैं तो यहाँ पर उनकी जगह पर यहाँ पर केन रिचर्डसन को जगह दी जाएगी। और दोस्तों वहीं बात करूँ यहाँ पर आठवें नंबर के लिए, तो दोस्तों यहाँ पर आठवें नंबर के लिए उन्होंने यहाँ पर वाशिंगटन सुंदर को जगह दी है। और दोस्तों इसी के साथ बात करूँ यहाँ पर टेल के बारे में, तो दोस्तों यहाँ पर नौवें नंबर के लिए उन्होंने यहाँ पर मोहम्मद सिराज को जगह दी है। और दोस्तों इसी के साथ बात करूँ यहाँ पर दसवें नंबर के लिए तो यहाँ पर उन्होंने नवदीप सैनी को रखा है। और दोस्तों इसी के साथ बात करूँ यहाँ पर ग्यारहवें नंबर के लिए तो दोस्तों यहाँ पर ग्यारहवें नंबर के लिए उन्होंने यहाँ पर युजवेंद्र चहल को जगह दी है। तो दोस्तों ये प्लेइंग इलेवन यहाँ पर एबी डिविलियर्स के मुताबिक बनने वाली है IPL 2021 के लिए टीम rcb की। तो दोस्तों आप नीचे कमेंट करके बताइए कि ये प्लेइंग इलेवन टीम rcb के लिए बेस्ट रहेगी कि नहीं। और दोस्तों इसी के साथ आप नीचे आपकी जो बेस्ट प्लेइंग इलेवन रहनी चाहिए टीम rcb की IPL 2021 के लिए नीचे कमेंट करके जरूर शेयर कीजिएगा। तो दोस्तों ये थी आज की हमारी ओवरऑल वीडियो। इस वीडियो मैंने आपको आज की टीम rcb से जुड़ी सभी बड़ी खबरों के बारे में बता दिया है। तो दोस्तों अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी तो इस वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिएगा और साथ ही हमारे चैनल Cric Tric को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दीजिएगा। तो दोस्तों मिलते हैं आपसे अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, thanks for watching.